ओम नमः शिवाय। आज गुरुदेव द्वारा बताया गया कार्तिक खंड में वर्णित ऐसा उपाय जो कि बेहद सरल है। कार्तिक माह चल रहा है, ऐसे में दशमी तिथि कब है यह भी जानेंगे। दशमी तिथि का यह उपाय जीवन बदल देता है। समस्त मनोकामनाएं इस छोटे से उपाय से अवश्य पूर्ण होती हैं। जैसे कि यह माह माता तुलसी, श्री हरि विष्णु और लक्ष्मी मैया के लिए होता है। सच्चे मन से जो भी तुलसी की सेवा करता है, श्री हरि विष्णु की सेवा करता है, उसकी मनोकामना अवश्य पूर्ण होती है। ऐसे में आपको यह छोटा सा उपाय करना है। आप भले ही कार्तिक स्नान न कर पाएँ, कार्तिक माह में कुछ भी कार्य न कर पाएँ, परंतु यह छोटा सा उपाय आपकी मनोकामनाओं को अवश्य पूर्ण करता है। सबसे पहले आप जिस भी विधि विधान से भगवान का पूजन करते हैं उसको कीजिएगा। उसके पश्चात जो है तुलसी का जो डंडा आपको लेना है। सबसे पहले ये जान लेते हैं कि कब है दशमी तिथि। दशमी तिथि जो है अक्टूबर इकतीस तारीख को पड़नी है। उसी दिन आपको यह उपाय करना है। तुलसी मैया का जो है सूखा डंडा आपको लेना है। यह बात ध्यान रखिए, कई बार सवाल मन में आता है कि गीला लें, ऐसे हरा लें या सूखा लें, तो हरा वाला तो जलेगा नहीं, यह बात तो सबको विदित ही है। तो आपको सूखा हुआ लकड़ी लेनी है, डंडी लेनी है उसमें से, और घी का एक दीपक जलाना है। और इस जो आपने सूखी हुई तुलसी की डंडी ली है उसे भी पूरी तरह से इस दीपक में जला देना है। जब आप यह दीपक में इस सूखी हुई लकड़ी को जलाएंगे तुलसी मैया की, तो अपने मन की आपको कामना कहनी है, जो इच्छा है, जो मन में आपकी भावनाएं हैं वह आपको अवश्य कहनी है। इस तरह से इस जो दीपक आपने तुलसी दीपक बनाया है यह सबसे बेहतर माना जाता है समस्त दीपकों में। इससे आपको विधि विधान के साथ आरती करनी है, जैसे आप आरती करते हैं, और अपने मन की कामना अवश्य करनी है। श्री हरि विष्णु, माता लक्ष्मी और माँ तुलसी इससे बेहद प्रसन्न होते हैं। और आपको इस तुलसी के दीप से जो पूजन करना है वह श्री हरि विष्णु का करना है, यह बात ध्यान रखिए। यह भी मन में सवाल आता है कि यह लंबी बाती का लेना चाहिए या गोल बाती का। जैसे महागुरुदेव बताते हैं कि लंबी बाती का दीपक जो है वह देवियों के लिए लिया जाता है। देव और जो पुरुष देव होते हैं उनके लिए गोल बाती। देवियां जो हैं वंश वृद्धि और धन लक्ष्मी में सहायक होती हैं। तो आपके सवालों का जवाब भी मिल गया होगा। वीडियो आपके लिए यूजफुल रही हो और कोई सवाल हो तो ज़रूर पूछिएगा। राधे राधे, जय माता दी।